अब देखो अपॉइंटमेंट तो हो गया आपका दोस्त, सॉरी आपने चीज़ें तो समझ ली कि कब आप अपॉइंट हो सकते हो, डिस्क्वालिफिकेशन क्या है या फिर, अ, क्वालिफिकेशन क्या है, ये सब चीज़ें आ गई। <coughs> अब एक्चुअल में अपॉइंटमेंट होता कैसे है? <coughs> कंपनी बन गई, कंपनी तो बन गई, अब कंपनी को 30 दिन के अंदर एक ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ता है, <coughs> यानी उसके साथ एग्रीमेंट एंगेजमेंट लेटर साइन करना पड़ता है कि आज से तू मेरा ऑडिटर है, ठीक है। तो पहला ऑडिटर होता है। कंपनी आज बनी, ठीक है, कंपनी, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई आज, इनकॉर्पोरेट हुई मान लो, ठीक है, आ, क्या आज चल, फरवरी चल रहा है ना, चलो फरवरी के स्टार्टिंग की डेट ले लेते हैं, मान लो 1 फरवरी को ही, ठीक है, तो उसको एक महीने के अंदर यानी 29 फरवरी तक, <coughs> 29 क्या, आप एक तारीख ले लो, आपको डेट याद रखने की जरूरत नहीं है, 1 मार्च तक पहला ऑडिटर, फर्स्ट ऑडिटर बोलेंगे इसको हम, फर्स्ट ऑडिट, 1 मार्च तक आपको फर्स्ट ऑडिटर अपॉइंट करना होगा कंपनी को। कंपनी की ड्यूटी है ये कि पहला ऑडिटर अपॉइंट करना, ठीक है। तो बस यही चीज़ यहाँ लिखी हुई है। First auditor, first auditor of the company may be appointed by board of director. अच्छा हाँ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है, याद रखना, शेयर होल्डर अपॉइंट नहीं करता। मैंने आपको स्टार्टिंग क्लास में बताया था ना <clears throat> कि सबके अपने काम होते हैं, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करता है, कंपनी चलाते हैं, ठीक है। तो कंपनी चलाते हैं तो ऑडिटर भी वही अपॉइंट करते हैं। Such auditor shall hold office till the conclusion of first AGM. अब यहाँ पे आपको एजीएम समझाना पड़ेगा, देखो कितना टेक्निकल चीज़ें जाती हैं, अगर समझाने बैठेंगे तो बहुत कुछ चीज़ें समझाने बैठेंगे। कोर्स में दे नहीं रखा, बुक्स में आपके दे नहीं रखा, समझ रहे हो। चीज़ें ईजी हैं बट आपके कोर्स में नहीं दे रखा तो मैं क्या करूँ, टाइम लगेगा। <clears throat> ये आप लिख लेना। अगला पॉइंट देखो क्या है, नहीं यार इसी में समझ लेते हैं।
ठीक है, आपने फर्स्ट ऑडिटर 1 मार्च को अपॉइंट कर लिया। अब ये 1 मार्च को अपॉइंट हुआ तो कौन से साल के लिए हुआ? ये हुआ फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए। ठीक है, अब फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए इसका एजीएम, एनुअल जनरल मीटिंग, यानी जो साल में एक मेन मीटिंग होती है, उसकी लास्ट डेट कब होती है? कंपनी एक्ट के हिसाब से होती है 30 सितंबर की। ये टेक्निकल पॉइंट है, मैं आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ नहीं पाओगे उस पॉइंट को। 30 सितंबर को एजीएम की लास्ट डेट होती है। एजीएम माने एनुअल जर्नल, एनुअल मतलब साल, सालाना, ठीक है। तो जो फर्स्ट टाइम ऑडिटर अपॉइंट होगा ना, वो ऑडिट करेगा इस साल का, ठीक है। <coughs> और अगली general meeting, sorry first, first general meeting, first general meeting बोला, देखो first general meeting, first general meeting company बनी है अभी फरवरी में बनी है कंपनी, फरवरी और मार्च दो ही महीने तो रह गए इस साल के। इस दो महीने का जो कंपनी ऑडिट करेगी वो करेगी 30 सितंबर तक। 30 सितंबर तक ऑडिट एजीएम भी होगी, 30 सितंबर तक ऑडिट भी करना होगा, और 30 ही सितंबर को नया ऑडिटर भी अपॉइंट करना होगा। यानी ये जो ऑडिटर बना है यहाँ पे, मान लो मिस्टर ए, मतलब, अ, ए एंड एसोसिएट, ये इस तारीख तक इसका ऑडिटर रहेगा, पहला ऑडिटर। इस तारीख को एक नया ऑडिटर भी लाना पड़ेगा, वो चाहे इसी को दोबारा अपॉइंट कर ले, इसी के साथ दोबारा वो अग्रीमेंट साइन कर ले, या फिर कोई नया बंदा ले आए। ठीक है, बस इतना सा पॉइंट है। इसके लिए देखो कितना को समझाना पड़ेगा मेरे को एक लाइन के लिए। ठीक है दोस्त, <coughs> यानी पहला ऑडिटर जब से अपॉइंट हुआ है तब से लेकर 30 सितंबर तक, उस साल के कमिंग वाले 30 सितंबर तक ही ऑडिटर रहेगा। चलिए, in case first auditor of the company is not appointed by the director of the member shall within 90 days. अगर मान लो यहाँ पे ये काम किसका होता है अपॉइंट करने का? डायरेक्टर का, ठीक है, बाय डायरेक्टर। अगर डायरेक्टर 30 दिन में अपॉइंट नहीं कर पाया, यहाँ पे रहने दो, यहाँ लिख दो बाय डायरेक्टर, डायरेक्टर 30 दिन में अपॉइंट नहीं कर पाया तो दोस्त क्या होगा बताओ? 30 दिन में डायरेक्टर अपॉइंट नहीं कर पाया, ये लिखा नहीं हुआ आपके बुक में, ये सेक्शन में लिखा हुआ है, समझोगे नहीं अगर मैं ये चीज़ समझाऊँगा नहीं तो आपको।
अपॉइंट मतलब उसके साथ एग्रीमेंट साइन। अगर तीस दिन में नहीं अपॉइंट कर पाया तो उस तीस दिन के बाद, यानी यहाँ के बाद नब्बे दिन, मार्च अप्रैल मई, मोटा मोटा भी हम दिन नहीं गिन रहे, आपको सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ, नब्बे दिन यानी तीन महीने हो गए मोटा मोटे। मार्च मतलब ये पूरा मार्च हो गया, अप्रैल मई, यानी इकतीस मई, इकतीस मई तक डायरेक्टर, डायरेक्टर अपॉइंट नहीं कर पाया, कोई सही बंदा ढूंढ ही नहीं पाया ऑडिटर बनने के लिए। तो इकतीस मई को फिर ये क्या करेगा, अगले नब्बे दिनों में share holder, share holders appoint करेंगे ऑडिटर को, ठीक है। इसमें बस ये बोला हुआ है, अगर first auditor is not appointed by director तो नाइन्टी डेज में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग रख के अपॉइंटमेंट होगा, मेंबर करेंगे, मेंबर बोल लो चाहे शेयर होल्डर बोल लो, शेयर होल्डर शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ एस एच, शेयर होल्डर, ठीक है। <coughs> और लास्ट क्या बोल रहा है कि पहले वाले का टेन्योर कहाँ तक रहेगा, टेन्योर, टेन्योर का मतलब कब तक वो ऑडिटर रहेगा, यहाँ तक, हमने पहले ही पढ़ लिया, तीस सितंबर तक ऑडिटर रहेगा ये, तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस। यार ये भी लिख लो, नहीं तो फिर कहोगे सर तीस सितंबर दो हज़ार पच्चीस तक तो नहीं है, ठीक है। सब्सिक्वेंट ऑडिटर मतलब अगला ऑडिटर, इसमें कौन सा पॉइंट रखा है, ठीक है, एक और पॉइंट आएगा इस पे। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन मेरे को आपको बहुत कम चीज़ों में बताना पड़ रहा है, ठीक है। अब सब्सिक्वेंट ऑडिटर में दोस्त क्या होगा, अब ये तारीख आ गई, इस दिन देखो पहला ऑडिटर तो एजीएम तक बना था, अब जो सेकंड ऑडिटर बनेगा सबसिक्वेंट ऑडिटर बोलेंगे उसको, सेकंड नहीं बोलेंगे वैसे लॉ में सबसिक्वेंट ऑडिटर बोलते हैं, यानी अगला ऑडिटर। तो यहाँ पे जो आपका, यहाँ पे आपका सबसिक्वेंट ऑडिटर अपॉइंट होगा, सबसिक्वेंट ऑडिटर यहाँ पे चाहे वो इसी को दोबारा बना ले या कोई और बंदा लिया है, अब जो यहाँ पे अपॉइंट होगा ना वो अगले पाँच सालों तक रहेगा, यही रहेगा। कंपनी को अगले पाँच सालों तक इसे हटाने की जरूरत नहीं है, वो हटा सकती है वो अलग बात है, लेकिन <coughs> पाँच सालों तक अपॉइंट करने की जरूरत नहीं है उसे, कम से कम। ये भी आगे पढ़ेंगे, पाँच सालों वाला भी एक सेक्शन आता है, वो भी पढ़ेंगे आगे, ठीक है। आज की क्लास थोड़ी टेक्निकल हो रही है, बट टेंशन ना लो, आपको इतनी टेक्निकलिटी में जाने की जरूरत नहीं है, बस एक बार समझ लोगे ना और उसके बाद ये वापस पढ़ लोगे एक बार, आपको याद हो जाएगा, आपको वो सारा चीज़ डेट वेट वाला क्वेश्चन नहीं आएगा, इतना प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपके कोर्स में नहीं आएगा, आपको सिर्फ थ्योरी का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। <coughs> ये बोल रहा है every company shall its first annual general meeting, पहले एनुअल जनरल मीटिंग में तीस सितंबर को वहां पे अपॉइंट होगा और वो अपॉइंट होगा अगले पाँच सालों के लिए, यानी कब तक, till the conclusion of sixth meeting. पाँच साल सिक्स्थ मीटिंग कैसे हो गया सर, पहली एनुअल जनरल मीटिंग तो यही होगी, ये फर्स्ट ये हो गई, फर्स्ट और फाइव ईयर टोटल हो गया ना सिक्स्थ मीटिंग। तो सिक्स्थ मीटिंग में अगला बंदा अपॉइंट होगा, बस इतना सा दे रखा है, ठीक है। <coughs> अब देखो अगला पॉइंट क्या है, टर्म्स ऑफ अपॉइंटमेंट, ये मैंने पहले बता दिया। <coughs> अगर <coughs> सिंगल बंदा, मैं ऑडिटर हूं सिर्फ अपने नाम पे ऑडिट ले रहा हूँ, मेरे, मेरे पास सीओपी है, मैं खुद ही अपना ऑफिस खोल के बैठा हूँ, मैं ऑडिट ले रहा हूँ किसी कंपनी का, तो मैं उस कंपनी का लगातार पाँच साल के लिए ऑडिट कर सकता हूँ। यहाँ पे अपॉइंट होने के बाद, यहाँ तीस सितंबर पे अपॉइंट होने के बाद, सबसिक्वेंट ऑडिट अपॉइंट होने के बाद, ठीक है, ये पाँच साल। लेकिन अगर मैंने कोई फर्म खोली है, ठीक है, मेरे पास चार सी हैं, चार सी की एक पार्टनरशिप फर्म बना ली, तो अगर फर्म है तो वो दस साल तक ऑडिट कर सकती है, दस साल तक। सिंपल सी बात है, अगर इंडिविजुअल बंदा है, इंडिविजुअल सीए है, तो वो पाँच साल तक लगातार ऑडिट कर सकता है। अगर एक फर्म है जिसमें दो या दो से ज़्यादा सीएज हैं, ऑडिटर हैं, तो वो फर्म दस साल के लिए लगातार ऑडिट कर सकती है, ठीक है। बस इतना पॉइंट ध्यान रखना। ये देखो इंडिविजुअल है तो उसकी एक टर्म, एक टर्म पाँच साल की होगी, और अगर कोई ऑडिट फर्म है, फर्म है तो उसकी दो टर्म, दो टर्म यानी पाँच और पाँच दस साल, ठीक है। दो टर्म लिखा है यहाँ पे, तो पाँच और टेन ईयर, ठीक है। तो ये आपको सिंपल वे में करके समझा दिया मैंने। <coughs> चलो <coughs> अब रीअपॉइंटमेंट, सर रीअपॉइंटमेंट क्या होता है दोस्त? हमने यहाँ पढ़ा था ना कि इसी कंपनी को ए एंड एसोसिएट्स को इस तारीख को मान लो दोबारा इसी को अपॉइंट करना चाहती है, रीअपॉइंटमेंट यानी इसी को दोबारा रखना चाहते हैं हम, कंपनी इसी को दोबारा अपना ऑडिटर बनाना चाहती है इसी तारीख को, या फिर पाँच साल के बाद या दस साल के बाद, जब भी किसी को दोबारा उसी बंदे को दोबारा ऑडिटर बनाना, बनाना चाहती है, उसे बोलते हैं रीअपॉइंटमेंट, ठीक है। <laughs> तो रीअपॉइंटमेंट कब कब हो सकता है ये दे रखा है यहाँ पे, कब कब हो सकता है। देखो अगर वो क्वालिफाइड है, वो सॉरी कब, if he is not qualified for reappointment, क्या लिख दिया इसने, अच्छा चलो भाई लैंग्वेज प्रॉब्लम है। देखो क्या बोल रहा है, Reappointment of auditor, retiring auditor, जो इस, इस साल तीस सितंबर को ये, ये रिटायर हो जाएगा, ये रिटायर हो जाएगा ना इस तारीख को, तो इसको अगर रीअपॉइंट होना है तो <coughs> क्या-क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए। चीज़ को थोड़ा घुमा रखा है, आप ये वाला वर्ड ध्यान रखना, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए तब वो बंदा अपॉइंट हो सकता है दोबारा। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, यानी वो डिस, वो नॉट क्वालिफाइड फॉर अपॉइंटमेंट, <coughs> वो हमने डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ी थी ना, मान लो ये डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ी थी ना ये सारी, कहाँ गया? क्वालिफिकेशन, ये रही, ये देखो ये डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ी थी हमने। इनमें से कुछ भी चीज अगर इस डेट में पाया गया कि ए में ए ने उनमें से कुछ भी चीज़ करी है, पाँच लाख से ऊपर का खुद लोन ले लिया या किसी की एक, एक लाख से ऊपर की गारंटी दे दी, या फिर इसी कंपनी में इसने जॉब कर ली, या फिर कहीं और फुल टाइम जॉब कर ली, ये सब में से कुछ भी अगर इसने कर दिया तो पॉइंट नहीं हो पाएगा। <coughs> सेकंड पॉइंट, अगर उसने खुद ही बोल दिया कि भाई मैं नहीं होना चाहता पॉइंट, ठीक है, रिटायर, मैं, मेरा टेन्योर खत्म हो गया, मैं आप इस कंपनी का ऑडिटर नहीं बनना चाहता, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये है, उसने अपने खुद की अनविलिंगनेस बता दी और लिख के दे दिया, ले भाई कंपनी तीस सितंबर को मेरे को अब तेरा ऑडिटर नहीं बनना, ठीक है, <laughs> तो वो नहीं बनेगा। लास्ट, एक रेजोल्यूशन पास कर दिया कंपनी ने, कंपनी को लगा कि ना ये सही से ऑडिट करता नहीं है, तो कंपनी ने खुद ही एक रेजोल्यूशन पास कर दिया, ठीक है, कि ये बंदा रीअपॉइंट नहीं होना चाहिए, नॉट टू बी रीअपॉइंटेड, और इसकी जगह कोई और somebody else should be appointed. कम या तो सेकंड पॉइंट में क्या बोला था, वो खुद ही मना कर रहा है कि मुझे ऑडिटर नहीं बनना। थर्ड पॉइंट में कंपनी बोल रही है कि <laughs> इससे हम नहीं ऑडिटर रखेंगे, इसकी जगह हम किसी और को रखेंगे, उसके लिए कंपनी को लेकिन रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, बस। अब सिंपल वे में समझ लो, रीअपॉइंटमेंट सेम बंदा दोबारा अपॉइंट होना चाहता है तो कब हो सकता है और कब नहीं हो सकता। अगर वो ये चीजें करता है तो अपॉइंट नहीं हो सकता, रीअपॉइंट नहीं हो सकता, नहीं करता तो अपॉइंट हो जाएगा। क्या क्या चीजें, वो खुद ही डिस्क्वालीफाई हो गया हो इस साल, खुद ही क्वालिफिकेशन जो उसकी क्वालिफिकेशन थी वो क्वालिफिकेशन ना रही हो, डिस्क्वालीफाई हो गया हो, लोन ले लिया हो। दूसरा खुद ही मना कर दिया हो। तीसरा कंपनी मना कर रही है कि तू नहीं बनेगा हमारा ऑडिटर, कोई और बनेगा। सिंपल।
Next point, removal of auditor. ठीक है, यहाँ पे यार एक चीज़ और लिख लो, फिर गड़बड़ हो गई है। चलो वही है ना, ये बुक में है नहीं तो हमें लिखना पड़ा कहीं से, इसलिए दिक्कतें आई हैं। देखो रिमूवल ऑफ ऑडिटर का सेक्शन है एक, एक है रेजिग्नेशन का, यहाँ से आता है रेजिग्नेशन। ये वाला पार्ट है रिमूवल। कंपनी को नहीं रखना उसे तो कंपनी खुद ही बोल देगी, जैसे हमने यहाँ पढ़ा था ना। अब समझ लो, एक हम ये वाला पॉइंट पढ़ रहे हैं नीचे वाला, कंपनी मना कर रही है कि तू अब हमारा ऑडिटर नहीं होगा। तो कंपनी को कैसे कैसे ये चीज़ कह सकती है कंपनी कि तुम्हारा ऑडिटर अब आज से नहीं होगा इस साल से। उसके लिए कंपनी को क्या करना पड़ेगा, उसको अप्रूवल लेना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट से। वैसे इसका फॉर्म होता है ए डी टी टू, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं, बस मैंने आपसे बता, आपको बता दिया। कंपनी एक फॉर्म भरेगी आरओसी में, उस फॉर्म में सेंट्रल गवर्नमेंट को यानी आरओसी को फॉर्म भर के देगी कि इस बार हम इस ऑडिटर को नहीं रखना चाहते भाई, सिंपल सी बात है, इसको हम हटा रहे हैं, <coughs> ठीक है, जानबूझ के हटा रहे हैं। उसके लिए एक फॉर्म भरना पड़ेगा कंपनी को आरओसी के पास। या आरओसी की जगह सेंट्रल गवर्नमेंट लिखा है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ही आरओसी आती है, तो मैं आरओसी बोल दूं या सेंट्रल गवर्नमेंट बोल दूं, बात एक ही रखना है यहाँ पे। Second, auditor shall be given reasonable opportunity. अब ऑडिटर को निकाल रहे हैं ये, तो उसको एक अपॉर्चुनिटी देंगे कि तू भाई तू भी तो बता, <coughs> तू भी तो बता कि तेरे को हम क्यों ना निकालें, तो उसको अपॉर्चुनिटी देगी कंपनी। ऐसा नहीं है कि उसको जानबूझ के जैसे मर्जी निकाल देगी, कंपनी के पास ऐसा हक नहीं होता बिना पूछताछ किए। क्या पता ऑडिटर ज़्यादा गलतियां निकाल रहा हो कंपनी की और मैनेजमेंट उसे निकालना चाहती हो, ये भी तो हो सकता है ना दोस्त। तो ऑडिटर से भी पूछा जाएगा कि आप भी बताओ, reasonable opportunity to be heard, उसकी सुनवाई भी होगी उसको निकालने से पहले, ठीक है। ये दोनों काम करके आप ऑडिटर को निकाल सकते हो। वैसे तो और भी चीज़ें होती हैं बट आपके पास इतनी ही है, ठीक है। यानी आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा और ऑडिटर को भी बोलना पड़ेगा तू बता भाई तेरे को क्यों ना निकाले, सिंपल। अगला है रेजिग्नेशन, जो हमने यहाँ पढ़ा था ना पॉइंट, वो खुद भी तो कहाँ गया ये सेकंड वाला, if he has given notice in writing for unwillingness to reappointment, वो खुद भी अपनी अनविलिंगनेस, विल नहीं है उसकी, अपनी अनविलिंगनेस बता रहा है कि मैं नहीं करना चाहता भाई ऑडिटर इस साल से। <coughs> सॉरी, अपनी अनविलिंगनेस दे रहा है, यानी रिजाइन दे रहा है। तो वो जब वो रिजाइन कैसे कैसे दे सकता है वो भी देखो, ऑडिटर खुद भी तो मना कर सकता है दोस्त, ठीक है। इसका सेक्शन शायद 140 सब सेक्शन 1 है, इसका 140 सब सेक्शन 2 है। सेक्शन अगेन याद रखने की जरूरत नहीं है। तो वो खुद भी कंपनी को रिजाइन करेगा, लिखित में देगा, लिखित में देगा, प्लस <coughs> 30 दिन के अंदर आरओसी को एक फॉर्म फाइल करेगा, ठीक है। फॉर्म भी फाइल करना होता है दोस्त, फॉर्म, फॉर्म क्या होता है इसका, फॉर्म 11 होता है इसका, कुछ 11 नंबर एक फॉर्म होता है, उसमें वो अपने रेजिग्नेशन फाइल करेगा 30 दिन के अंदर, ठीक। ठीक है दोस्त, ये हो गया आपका रिमूवल, हो गया सब। I think आज के लिए इतना बहुत है। इसको एक बार ढंग से पढ़ लेना, इसमें कोई डाउट हो तो मुझसे ज़रूर व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर लेना, क्योंकि आज का थोड़ा टेक्निकल था और प्रॉब्लम ये भी है आज का कंटेंट आपकी बुक में नहीं है, ठीक है दोस्त। कंपनी ऑडिट ये वाला चैप्टर आपके du वाली बुक में भी नहीं है और आपके इस वाली बुक में भी नहीं है, लेकिन इस पर क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन कौन सा आता है? क्वालिफिकेशन वाला आएगा आपके पास क्वेश्चन, आपके पास क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन या फिर राइट आ सकते हैं। वैसे क्वालिफिकेशन आता है, राइट आते हैं, ड्यूटी आती है जनरली, ठीक है। ये तीन पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बेसिक पॉइंट है, यही आते हैं आपके पेपर में जनरली, लेकिन फिर भी मैंने और चीज़ें इसलिए बता दी। और हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है, ओपिनियन कितने प्रकार की होती है। तो ये तीन चार चीज़ें छोड़ के आपका ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको कराना ज़रूरी था क्योंकि आपके कोर्स का बेसिक पार्ट है। है तो बहुत सारी चीज़ें, देखो अभी हमने सेक्शन 140 तक ही गए हैं, 141, 142, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तक, 8 तक है ये पूरा कंपनी ऑडिट। और उसके अंदर बहुत सारे सब सेक्शन भी हैं दोस्त, बहुत बड़ा चैप्टर है। <coughs> अगर हम कंपनी पढ़ते हैं, कंपनी लॉ पढ़ोगे ना, कंपनी लॉ में अगर है आपका इस वाले सेमेस्टर में या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर में, तो कंपनी लॉ में आप ये पूरा पढ़ोगे अगर आपके कोर्स में होगा तो। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम मोस्ट प्रोबेबली पूरा ऑडिट, मतलब ऑडिट की ऑडिट वाला जो पार्ट था ना, सबसे पहले हमने पढ़ा था, हमें हमारे कोर्स में सब ऑडिट वाला पार्ट इतना है, तो ऑडिट वाला पार्ट हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट क्लास में ख़त्म ही कर दें, तो यानी ऑडिट तक का पार्ट हमारा ख़त्म हो जाएगा, आपके 25-30 नंबर का कोर्स ख़त्म हो जाएगा, 30-35 भी जा सकता है ये, <coughs> ठीक है। उसके बाद हमारा आएगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस और role of auditor in corporate governance, ठीक है। तो ऑडिटर का जो रोल होता है कॉर्पोरेट गवर्नेंस में वो मिला के पढ़ेंगे, ये सारी नॉलेज और कॉर्पोरेट गवर्नमेंट गवर्नेंस में कैसे काम आएंगी ये भी पढ़ेंगे। तो ये नॉलेज ही नहीं होगी तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस कैसे दोस्त समझ में आएगा।
ठीक है। तो प्लीज़ आज की क्लास ज़रूर एक बार पढ़ के आना अच्छे से। <coughs> इससे पहले नहीं बोला था मैंने अच्छे से पढ़ने को, बट आज की ज़रूर पढ़ के आना, क्योंकि चीज़ें टेक्निकल थोड़ी ज़्यादा हो गई। ऑल दो टेक्निकल क्वेश्चन नहीं आएगा, अगेन बोल रहा हूँ मैं, थ्योरेटिकल ही आएगा, बट फिर भी आप पढ़ के ज़रूर आना। चलो दोस्त, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye.